ओके, तो वेलकम टू ऑल, आप सभी लोगों का स्वागत है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। मैं Kuldeep Mahendras आज आपके अगेन reasoning के एक दमदार सेशन में आप सबका स्वागत करता हूं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं थॉट ऑफ द डे के साथ। तो देखते हैं आज का थॉट ऑफ द डे क्या है। तो चलिए देखिए शुरुआत करते हैं। आज का थॉट ऑफ द डे है, तड़प होनी चाहिए कामयाबी के लिए, सोच तो हर कोई लेता है, दम होना चाहिए मेहनत के लिए, दोस्त तो हर कोई मर लेता है। बहुत बड़ी बात ये मुझे बंटी साहब के भेजा। बंटी साहब का हम लोगों के यहाँ पे रहते हैं, हम लोगों के साथ में ये हमारा एक छोटा सा बंदा है जिसका नाम बंटी होता है। तो आज ये उनका थॉट है, तो देखते हैं। तो बंटी साहब का ये थॉट बहुत अच्छा है और ये सभी स्टूडेंट का थॉट भी है। मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी आज किसी एक स्टूडेंट ने इसको सेंड करा था, तो वहाँ पे ये थॉट यहाँ से मैंने लिया। तो बहुत अच्छी बात कि तड़प होनी चाहिए कामयाबी के लिए, सोच तो हर कोई लेता है, दम होना चाहिए मेहनत के लिए, दोस्त तो हर कोई मर लेता है। तो चलिए एक पॉजिटिव थॉट के साथ मेहनत के लिए बिल्कुल करने की ज़रूरत है, ये मोटिवेशन करते हुए और शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो यहाँ पे मेरे साथ अंजलि मैम, आरजू प्रवीण मैम, शुभम साहब, प्रियंका जी, रूबी जी, पवन स्वामी जी, प्रियंका, मुस्कान, कार्तिक, सभी लोग जुड़ चुके हैं। सभी को गुड इवनिंग है। तो चलिए देखते हैं आज के सेशन का क्वेश्चन क्या था। मैंने कल आप लोगों को सेशन में एक होमवर्क का क्वेश्चन दिया था। तो ये होमवर्क का क्वेश्चन आपके सामने ये था। कल हम लोगों का जो सेशन रहा था वो ब्लड रिलेशन के ऊपर रहा था। कल हम लोगों का जो सेशन रहा था वो, वो हम लोगों का जो रहा था वो ब्लड रिलेशन के ऊपर रहा था। ब्लड रिलेशन के सेशन को हम लोगों ने काफ़ी दमदार तरीके से समझा। हमने लगभग लगभग सभी अप्रोच के क्वेश्चन सीखे और स्पेशली हमने वो वाले क्वेश्चन सीखे जिसमें हम लोग अटक सकते हैं। अटक सकते हैं मतलब जो हमारे बाय मिस्टेक गलत हो सकते हैं एग्जाम में, तो हमने उनको जाना कि हमको सही कैसे करना है। ठीक है, तो यहाँ पे सभी लोग मेरे साथ जुड़ चुके हैं। तो जल्दी से फटाफट से सेशन को शेयर कर दो जो भी आपके दोस्त हैं उनके बीच में, और फटाफट से सेशन को लाइक करते चलो। तो चलिए पहला जो क्वेश्चन मैंने दिया था अब देखते हैं उसका आंसर क्या था। सबसे पहले इस सेशन का आंसर क्या था उसको समझ लेते हैं। इसका आंसर क्या रहेगा। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे आइदर आंसर करा था, कमेंट बॉक्स में ही मैंने देखा। तो देखते हैं क्या आइदर आंसर है या केवल सिंगल वन बनेगा। चलिए ये देखते हैं। ओके, यहाँ पे आरजू जी का आंसर अब भी आते हुए, अंजलि जी, मुस्कान जी, ओके, हेमा मैम बोल रहे हैं सर जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए बस। गुड़िया शर्मा मैम भी यहाँ पे हम लोगों के साथ सेशन में ज्वाइन हो चुके हैं। चलिए सभी लोगों के साथ में सेशन की शुरुआत करते हैं, उसका क्वेश्चन का आंसर देखते हैं क्या रहेगा। सबसे पहले एक बात समझिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन में हम लोगों को क्या बोला गया है। यहाँ पे सबसे पहले जो पर्सन बोल रहा है वो कौन है, वो हैं आपके मोहन साहब। तो कंसीडर विद मोहन, जो भी पर्सन बोलता है हमेशा उससे कंसीडर करते हैं। मोहन ने क्या बोला, अगर इंग्लिश में पढ़ रहे हो तो मैंने कल भी बोला था रिवर्स में जाना इस तक, और हिंदी में पढ़ रहे हो तो सीधे सीधे मेरे से शुरू करना है। तो मोहन के फादर, मेरे फादर का एकमात्र पोता, तो अगर मेरे फादर का ग्रैंडसन है तो या तो हो सकता है मेरा बेटा होगा, या एक और बात हो सकती है, वो मेरे भाई का बेटा भी हो सकता है। अगर वो मेरे भाई का बेटा है तब भी मेरे फादर का क्या है, ग्रैंडसन ही होगा। वो मेरे भाई का बेटा भी हो सकता है, तभी भी मेरे फादर का क्या है, वो ग्रैंडसन ही होगा। तो मेरे मेरे फादर का अगर ग्रैंडसन है या तो मेरा बेटा है या मेरे भाई का बेटा है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। और उस ग्रैंडसन की पत्नी, अगर उस ग्रैंडसन के पास पत्नी है तो बहुत सही। अगर उस ग्रैंडसन की पत्नी की बात आ रही है तो अगर मैं यहाँ पर रिलेशन देखता हूँ, ग्रैंडसन की अगर पत्नी है तो पहले वाले केस में सीधे सीधे वो मेरी बहू लगेगी, मतलब मैं उसका क्या हूँ, ससुर, फादर इन लॉ बना। पहले वाले केस में सीधे सीधे फादर इन लॉ बन गया, तो ठीक है, फादर इन लॉ फर्स्ट वाले केस में सीधे सीधे आंसर आ रहा है, कोई क्लैश नहीं है। दूसरे वाले केस में कुछ लोग अंकल आंसर बोल रहे हो। चलो अब बात सुनो, मान लो कल मेरी शादी हो गई, मान लो कल मेरी शादी हो गई, तो मेरी जो पत्नी है वो मेरी मम्मी को क्या बोलेगी? मेरी पत्नी मेरी मम्मी को माँ बुला सकती हैं, लेकिन मेरी माँ उसके लिए क्या है, सास। मेरे फादर को वो क्या बोलेंगी, ससुर। सपोज करो मेरे घर में मौसी आती हैं, तो वो मेरी तो मौसी हैं, लेकिन मेरी पत्नी के लिए क्या है, मौसैया सास। तो एक बात ध्यान रखिएगा, जब दो लोग एक दूसरे की लाइफ में बाद में आते हैं तो इन लॉ बनते हैं, और अंकल इन लॉ जैसा कुछ होता नहीं है। तो यहाँ पे इस केस में भी वो उसका क्या लगेगा, फादर इन लॉ ही लगेंगे, मतलब चचिया ससुर। आप लोगों ने शायद वर्ड सुना होगा, तो उसका केवल एक आंसर आएगा, ओनली ससुर, अंकल नहीं लगेगा। जैसे मेरी मौसी मेरे लिए मौसी है, लेकिन मेरी पत्नी के लिए मौसैया सास होती हैं। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर आएगा, यहाँ पे केवल सिंगल आंसर आएगा, फादर इन लॉ। बिल्कुल यहाँ पे सब लोगों का आंसर आते हुए आई होप आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। पेपर में अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आए जिसमें ऐसा कुछ हो तो बिल्कुल वहाँ पे गलती मत करिएगा। Good evening Rashmi Soni ma'am, I hope मेरी बात सबको समझ में आई होगी, सबको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन में आगे। आई होप यहाँ तक सबको डन है, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। फोर्थ इसका सही आंसर नहीं होगा, इसका सही आंसर क्या होगा, फादर इन लॉ, क्योंकि दो लोग अगर एक दूसरे की लाइफ में बाद में आते हैं तो इन लॉ होते हैं। आई होप सबको ये वाली बात समझ में आ गई होगी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में आगे क्या है। चलिए ये है आज का क्वेश्चन पहला, जल्दी से मुझे बता दें फटाफट से। कुछ आसान कुछ मुश्किल क्वेश्चन का थर्टी क्वेश्चन का कॉम्बिनेशन रखा है। आज के पास थर्टी डेज क्वेश्चन के बाद आप लोग मुझे ये बताइएगा आप लोगों के कितने आंसर आ रहे हैं। थर्टी क्वेश्चन के बाद आप लोग मुझे बताइएगा आप लोगों के कितने बन रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी से मुझे बताएं क्या आंसर आएगा। कोई बात नहीं अंजलि मैम, हमारे साथ यहाँ पे कंचन मैम भी हैं, राजेश जी हैं जी। अब यहाँ पे जल्दी जल्दी आंसर बता दें। मुस्लिम मॉस्क्यू जाता है, इसका किससे आएगा? अब देखो मुसलमान जो होता है वो मस्जिद जाता है, मॉस्क्यू मतलब मस्जिद। मुसलमान मस्जिद जाता है तो सिख कहाँ पे जाएगा? सिख कहाँ पे जाएगा? गोल्डन टेम्पल जाएगा, फायर टेम्पल जाएगा, गुरुद्वारा जाएगा, मदीना जाएगा। यहाँ पे वो क्या जाएगा? गुरुद्वारा जाएगा। गुरुद्वारा वर्ड सही आएगा, सी बिल्कुल सही जवाब हो गया, gurdwara is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देंगे, आसान क्वेश्चन जल्दी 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 करने हैं। और आफ्टर क्लास आपको मुझे बताना है आपके थर्टी में से कितने मार्क्स आ रहे हैं। आफ्टर क्लास सभी लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे उनके थर्टी में से कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हम आप लोगों को आती हैं। तो जल्दी से ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। पच्चीस को 64 लिखा गया है, 25 को 64 लिखा गया है, तो अब 35 को क्या लिखा जाएगा? 25 को 64 लिखा गया है तो 35 को क्या लिखा जाएगा? तो अगर मैं यहाँ पे ध्यान दूं तो 25 और 64 दोनों स्क्वायर हैं, लेकिन 35 स्क्वायर नहीं है, लेकिन 35 स्क्वायर नहीं है। 25 और 64 तो दोनों स्क्वायर हैं, लेकिन 35 स्क्वायर नहीं है। तो जल्दी से बताएं क्या आंसर होगा। 35 और 64, 25 और 64 तो दोनों स्क्वायर हैं, लेकिन 35 स्क्वायर नहीं है। तो जल्दी से बता दें आंसर क्या होगा इसका, इसका आंसर बताएं। 25 और 64 दोनों स्क्वायर लेकिन 35 स्क्वायर नहीं है, इसका आंसर क्या होगा बताएं। 25 और 64 दोनों स्क्वायर हैं, 35 का क्या होगा? अब यहाँ पे आरजू प्रवीण जी का आंसर आ रहा है 81 होगा सर। डी आंसर आ रहा है, 72 लोग को आंसर कर रहे हैं, 72 रूबी मैम आंसर कर रहे हैं, सौरभ सर बोल रहे हैं 22, 22 तो ऑप्शन में ही नहीं है। यहाँ पे 81, 81, 81, 72, 72 और 81 में लड़ाई जा रही है। मतलब यहाँ पे लास्ट इन दो में आंसर की थोड़ा सा दिमाग बैठ रहा है। चलो देखते हैं लॉजिक क्या है, थोड़ा लॉजिक सोचते हैं। अब यार ये तो हमको समझ में आ गया, यहाँ पे स्क्वायर का फंडा तो नहीं हो सकता। स्क्वायर का फंडा क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि यहाँ पे तो स्क्वायर है लेकिन यहाँ पे मेरा कोई स्क्वायर नहीं है। तो लॉजिक सोचते हैं कि लॉजिक क्या हो सकता है, मैं कैसे इसको बनाऊँ। अब देखो ये मैंने सोचा, थोड़ा सा सोचता हूँ, दिमाग लगाता हूँ कि क्या कैसे बन सकता हूँ, क्योंकि आठ का स्क्वायर है, ठीक है। हमने कहा यार ये तो आठ का स्क्वायर है तो यार ये कैसे बन सकता है, थोड़ा सोचते हैं। तो अगर मैं सोचता हूँ, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाऊं तो यहाँ पे अगर मैं सोचता हूँ तो दो और पाँच, पाँच और दो कितना हुआ सात, सात में एक जोड़ दिया आठ का स्क्वायर आ गया, सात में एक जोड़ दिया आठ का स्क्वायर आ गया। तो इसी तरह से यहाँ पे पाँच और तीन आठ, आठ हो गया। आठ में अगर एक जोड़ दूँ तो किसका स्क्वायर आना चाहिए, नौ का स्क्वायर आना चाहिए। मतलब सही आंसर कितना होगा 81 बिल्कुल सही जवाब होगा। तो बी बिल्कुल सही जवाब है। इसमें से कुछ लोगों का आंसर यहाँ पे सही हुआ है, कुछ लोगों का गड़बड़ हुआ। तो 81 बिल्कुल सही जवाब आएगा, 72 नहीं आएगा। रश्मि सोनी मैम गड़बड़ हो गया, 72 वालों का जवाब यहाँ पे गलत है, उनका एक नंबर कट जाएगा। यहाँ पे आरजू प्रवीण जी का आंसर यहाँ पे सही आ गया था, 81 is the right answer. Anjali Patel ma'am बिल्कुल मैं बता दूंगा, लेकिन पहले अभी पहले क्वेश्चन पे फोकस करते हैं, ठीक है, पहले क्वेश्चन पे फोकस कर देते हैं, जल्दी से इसको देखते हैं अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। 81 is the right answer है यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन दिया है, मिलिट्री में जनरल आता है, नेवी में क्या आता है? ये सबसे ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड पूछा जाता है ssc में। सबसे ज़्यादा ssc में रिपीट होने वाला कोई क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, ssc का रिपीटेड क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा एग्जाम में आता है ये ssc का रिपीटेड क्वेश्चन, ssc का रिपीटेड क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा आता है, ठीक है ना। जल्दी से मुझे बता दें। यहाँ पे सोनिया जी, अंजलि प्रवीण, राजू, प्रियंका, सौरभ, विशु, विजय, रश्मि सोनी, माही, नितिन और के आरजू, दीक्षा, सौरभ, मुस्कान, माही। आना आंसर आना शुरू हो गया। कुछ लोग कैप्टन बोल रहे हैं, जी नहीं, यहाँ पे कैप्टन नहीं होता है, यहाँ पे गड़बड़ कर रहे हो, captain is the wrong answer. देखो मैंने क्या बोला, this is very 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 important question और रिपीटेड वर्जन में है, ये रिपीट होता है, तो इसको दिमाग में बसा लेना। गलत अगर हो भी गया है, जैसे मिलिट्री का जनरल होता है, नेवी का एडमिरल होता है, B is the right answer, admiral होगा, कैप्टन नहीं। कैप्टन शिप का होता है, कैप्टन किसका होता है? कैप्टन शिप का होता है दोस्तों, कैप्टन शिप का होता है। ये नेवी की बात कर रहा है, नेवी भी मतलब शिप वाले पॉइंट पे नहीं आएगा, नेवी के हेड की बात कर रहा है पूरी तरह से, ठीक है ना। कैप्टन केवल शिप का कैप्टन होता है, ओनली एक शिप का। यहाँ पे नेवी के कैप्टन की बात हो रही है, नेवी के हेड की बात हो रही है। B is the right answer होगा, एडमिरल। गलती मत करना, इसको पूरी तरह से याद रख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ssc में सबसे ज़्यादा रिपीटेड होने वाला क्वेश्चन है। अब मुझे देखो, अब मुझे जो लोगों का मैं ध्यान रख रहा हूँ कमेंट पे, और मुझे कमेंट में बताना कि आफ्टर थर्टी क्वेश्चन करने के बाद आपके कितने क्वेश्चन सही बने, ठीक है ना। अब देखो कुछ लोगों का यहाँ पे दूसरे तीसरे दोनों क्वेश्चनों में गड़बड़ हो गया है, अगले वाले क्वेश्चंस में गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ में। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप लोगों को करवा दूंगा ताकि आपके ssc में क्वेश्चन गलत ना हो। ये रहा आपका अगला, आपने अगला क्वेश्चन, जल्दी से इसका आंसर बताएं, जल्दी से इसका आंसर बताएं। शेरो डेथ हैप्पीनेस क्या? अब ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से आप लोग इसका आंसर सही कर सकते हो। ये सबसे सिंपल क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से आप लोग इसका आंसर सही कर सकते हो। जल्दी से इसका आंसर आप लोग मुझे बता दो कितना होगा। बहुत सिंपल, जल्दी से इसका आंसर मुझे बता दें कितना होगा। कोई बात नहीं है सोनिया जी, गलत हो गया तो। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो दुख होता है जब किसी की डेथ होती है, दुख होता है जब किसी की डेथ होती है, खुशी मिलती है कब? अगर किसी की डेथ होने पे आपको दुख होता है तो किसी के जन्म लेने पे खुशी मिलेगी। Birth is the right answer, कुछ करने की जरूरत नहीं है, C is the right answer. यहाँ पे आरजू, पवीन, सौरभ, निंजा जी हमारे साथ आ चुके हैं, अंजलि जी, रश्मि सोनी, आदित्य, अनुज, कुणाल, रूही, आशिका, सोनिया, सबका जवाब बिल्कुल सही होते हुए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट से दिमाग लगा के आंसर दो इसमें, जल्दी से इसमें दिमाग लगा के आंसर दो। हीट को ट्वेंटी बोला गया है, पेस्फी का क्या? जल्दी से इसका आंसर बताएं, इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा? बिल्कुल ये बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब आते हुए अंजलि जी, लक्ष्य प्रताप, अनुष्का, विशु, गोविंद, देवोजीत, तीथू, विपिन, विजय, आरजू, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब आते हुए देखते हैं इसका आंसर यहाँ पे क्या आता है। हीट को ट्वेंटी बोला गया तो पैसिफाई को क्या बोला जाएगा, जल्दी से बताएं। अब यहाँ पे कुछ लोग बोल रहे हैं सर सी आएगा, थर्टी वन आएगा, कुछ लोग बोल रहे हैं फोर्टी आएगा। देखो आज के क्वेश्चन मैंने सुपर थर्टी रखे हैं। सुपर थर्टी का मतलब अच्छे लेवल के बहुत बढ़िया क्वेश्चन दूंगा आप लोगों को ssc के पॉइंट ऑफ व्यू पे, बढ़िया से बढ़िया क्वेश्चन दे रहा हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को बस शेयर कर दो, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दो, अपने सभी दोस्तों को बता दो जल्दी से जल्दी। चलो अगला क्वेश्चन बताएं, इसका आंसर क्या आ रहा है? फोर्टी फोर्टी ज़्यादातर लोग आंसर कर रहे हैं सर, फोर्टी आ रहा है, कुछ लोग फोर्टी टू भी बोल रहे हैं। देखो इसका लॉजिक क्या है, इसका लॉजिक से पहचानो। अब कुछ लोग जो फोर्टी आंसर कर रहे हो बस बीस का दुगना चालीस कर दे रहे हो, तो ऐसा तो नहीं लॉजिक होगा।
अब देखो अगर मैं इसकी प्लेस वैल्यू देखता हूँ तो आठ पाँच पाँच चार, मैं देखो नॉर्मली सब तरह के अप्रोच आप लोगों को बता रहा हूँ क्या क्या अप्रोच हो सकते हैं, मैं सब तरह की बातें बताऊंगा। तो अगर मैं इनकी प्लेस वैल्यू देखूँ तो पाँच और पाँच दस, दस और अठारह और चार बाईस, तो अठारह और चार बाईस, बाईस में से दो माइनस कर दिया तो बीस हो गया, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, सोलह एक तीन नौ छः और पच्चीस, अगर मैं ये वाली प्लेस वैल्यू जोड़ता हूँ तो यहाँ पे कितना होगा, नौ और एक दस, दस और पच्चीस पैंतीस, ठीक है, पैंतीस और नौ, पैंतीस में अगर मैं नौ जोड़ूंगा तो चौवालीस, और चौवालीस में अगर मैं सोलह जोड़ूंगा तो हो जाएगा आप लोगों का कितना, साठ। साठ में से अगर मैं दो घटाऊंगा तो होगा फिफ्टी एट, लेकिन वो चीज़ ऑप्शन में नहीं है, तो ऐसा लॉजिक तो नहीं हो रहा, तो ऐसा लॉजिक तो नहीं हो रहा, ऐसा लॉजिक तो नहीं हो रहा। अब ये लॉजिक तो नहीं है, अब कुछ और सोचते हैं, ये लॉजिक नहीं है तो मैं सब तरह से लॉजिक सुनवा रहा हूँ आपको, तो क्या हो सकता है। अब यहाँ पे क्या है, चार अक्षर हैं, यहाँ पे कितने अक्षर हैं, चार, तो चार का पाँच से गुणा कर दिया, कितना आ गया, बीस आ गया। यहाँ पे कितने अक्षर हैं, छः, छः का पाँच से गुणा कर दिया तो कितना आना चाहिए, तीस आना चाहिए, लेकिन तीस भी ऑप्शन में नहीं है, तो ये लॉजिक भी नहीं है। तो हो सकता है यहाँ पे जितने अक्षर हैं उसका गुणा उसके अगले नंबर से करा गया। यहाँ पे चार अक्षर हैं तो चार के बाद अगला नंबर क्या आता है, पाँच, चार का गुणा उसके अगले अक्षर से करा गया तो पाँच से करा गया। यहाँ पे कितने अक्षर हैं, छह अक्षर हैं, छह का गुणा उसके अगले नंबर से करा गया। अब छह के बाद अगला नंबर क्या आता है, सात, तो छह का सात से गुणा करा गया तो forty two is the right answer. तुक्के नहीं लगाने हैं, थर्टी वन नहीं आएगा, थर्टी वन जो लोग आंसर कर रहे हैं, जो लोग फिफ्टी फाइव आंसर कर रहे हैं, तुक्के नहीं लगाने हैं। अगेन आई विल रिपीट, फोर्टी टू बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है, तुक्के नहीं लगाने हैं, सोच के आंसर करना है। लॉजिक जैसा भी कुछ होता है, तुम लोग यहाँ पे सेशन में सीखने आए हो ना, सबसे पहले तो ज़रूरी है ढंग से लॉजिक को समझो। नमस्ते मुनीम जी, ठीक है, तो 42 आई होप सही आंसर है। तो लॉजिक आपको क्लियर हो गया होगा कि जितने नंबर ऑफ लेटर है उसका मल्टीप्लाई उसके अगले नंबर से करा गया है। तो चलिए बढ़ते हैं इसके साथ अगले क्वेश्चन में, और फटाफट से क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो सेशन को लाइक करते चलना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। चलिए इसका आंसर मुझे बताएं, ऐसा क्वेश्चन मैं आपको पहले करा चुका हूं, जल्दी से अब इसका आंसर फटाफट से देखते उठा देना है, उड़ा दो फटाफट जल्दी से, सिंपल क्वेश्चन है एक, बहुत आसान, जल्दी से इसका आंसर बताएं। मुनीम जी पूछ रहे हैं सर क्लास का टाइमिंग कितने बजे होता है? बेटा डेली साढ़े आठ बजे क्लास होती है शाम को, डेली साढ़े आठ पे क्लास है, शाम को डेली है, ठीक है। जल्दी से बताएं इसका लॉजिक क्या होगा, जल्दी से इसका लॉजिक। अब देखो ये वाला क्वेश्चन इस टाइप का मैंने आप लोगों को बताया है, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो हमेशा ध्यान रखिए लेफ्ट लेफ्ट यानी कि जो भी सेम होता है वो माइनस होता है, जो भी आपका सेम होता है वो माइनस होगा, left left minus, right left minus, और लेफ्ट राइट और राइट लेफ्ट हमेशा जुड़ेगा। तो अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन में देखते हैं तो यहाँ पर है राइट और यहाँ पे भी राइट है, तो राइट राइट माइनस होगा, मतलब उन्नीस में से सोलह घट छः घटा दो।
तो उन्नीस में से छः गए तो कितने आए? तेरह। तो यानी कि सही जवाब होगा जो राइट से तेरहवां है। तो राइट से तेरहवां मतलब तीन और तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तो तेरहवां क्या है? V is the right answer होगा। वी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, कुछ ज़्यादा सॉल्व करने की नीड नहीं है। तो आई होप इस अप्रोच को हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा। अल्फाबेटिकल सीरीज़ का एक क्वेश्चन अगर पेपर में आता है तो बिल्कुल गलत नहीं होगा, बहुत आसान से आप कर सकते हो। बिल्कुल सही जवाब, यहाँ पे सभी का सही जवाब आते हुए माही, प्रियंका, सौरभ, आरजू, दीक्षिका, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत शानदार। चलिए अगला क्वेश्चन इसी के साथ हम लोगों के सामने ये रहा, इसका आंसर बताएं। अब ये 99% लोग रॉन्ग करोगे, मैं शर्त लगा रहा हूं रॉन्ग करोगे। देखो अब मुझे पक्का बिलीव है 99% इसका जवाब लोग रॉन्ग करोगे। तुम लोगों से मैंने शर्त लगा ली कि इसका जवाब तुम लोग गलत ही करोगे। निन्यानवे परसेंट लोग इसका जवाब गलत करने वाले हो, मैंने यहाँ पे शर्त लगा रखी है कि गलत ही करोगे। जल्दी से बताओ लॉजिक क्या होगा सभी लोग। एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन लेके आया हूं आज, और एक कुछ न्यू कॉन्सेप्ट है इसमें, कुछ न्यू लॉजिक है इसमें। जल्दी से सोचो क्या होगा, कुछ न्यू लॉजिक है इसमें। भैया ये करके दिखा दिया तो देखते हैं कि देखते हैं सबसे पहले इसका आंसर कौन देता है। अब देखो कुछ लोग आंसर, आदित्य जी ने आंसर 11 करा, तभी एक कमेंट आ गया रश्मि मैडम का कि 11 तो ऑप्शन में है ही नहीं। अगर कोई आपसे ये बोलता है कि एच की प्लेस वैल्यू 8 तो बिल्कुल सही है, लेकिन के की प्लेस वैल्यू जो 11 होती है वो तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो वो लॉजिक तो है ही नहीं, फंस गए कि नहीं। अब देखो एक नया क्वेश्चन दिया है, बहुत बढ़िया, बहुत दमदार, फटाफट से इसका लॉजिक सोच के मुझे दिखा दो क्या होगा। अब कुछ लोग आंसर कर रहे हो उसका 27 होगा और कुछ लोग आंसर कर रहे हो डी होगा। अब डी और 27 आंसर कर रहे हो, चलो डी वाले और 27 वाले अपना अपना लॉजिक बताओ। ऐसे मैंने कितनी बार बोला है तुक्केबाजी शुरू हो जाती है तुम लोगों की, क्यों तुक्केबाजी शुरू हो गई? और फिर बोलोगे सब लोगों का डी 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 आंसर आ गया, फिर कुलदीप सर बोलते हैं कि कमेटी बना के बैठे हो, जैसे यूनिटी बोलते हैं वो। क्यों? जल्दी से सोचो, आंसर बताओ, ऐसे काम नहीं चलेगा। क्या होगा लॉजिक? कुछ बढ़िया क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे सुप्रिया मैम का कुछ ना कुछ आंसर आते हुए, बिल्कुल यहाँ पे देखो लॉजिक सुप्रिया मैम ने थोड़ा सा पकड़ा है, यहाँ पे थोड़ा सा आंसर सही आते हुए इसको पकड़ते हैं। देखो यहाँ पे आठ का, यहाँ पे प्लेस वैल्यू तो नहीं है, ये तो आपको समझ में आ गया क्योंकि प्लेस वैल्यू होती तो ग्यारह ऑप्शन होता, लेकिन ग्यारह ऑप्शन में नहीं है। तो अगर मैं आठ का क्यूब करता हूँ तो आठ का क्यूब कितना होता है? पाँच सौ बारह। और पाँच सौ बारह के अगर मैं आठ के क्यूब पाँच सौ बारह के हर नंबर को जोड़ दूँ, पाँच एक दो, तो कितना बनेगा? पाँच छः सात आठ। बात समझ में आई? इसी तरह से के की प्लेस वैल्यू ग्यारह, ग्यारह का क्यूब कितना होता है? वन थ्री थ्री वन। सारे नंबरों को जोड़ दो, एक प्लस तीन प्लस तीन प्लस एक, तीन और तीन छः सात आठ, तो तीन और तीन छः सात, सॉरी तीन और तीन छः सात आठ, तो सही जवाब क्या होगा? आठ बिल्कुल सही जवाब होगा। A is the right answer. I hope मेरी बात समझ में आई होगी। जो लोग चौदह आंसर कर रहे हो उनका जवाब बिल्कुल गलत है।
जो लोग चौदह आंसर कर रहे हो उनका जवाब बिल्कुल गलत है, सही जवाब आठ होगा। अब देखो महिदास मैम ने बोल दिया ठीक है सर आठ है तो ए आंसर हो गया। आरजू प्रवीण जी ने भी आंसर बदल लिया, आठ कर लिया। अंजलि मैम का भी आंसर बदल गया। यहाँ पे सना जी का आंसर छः है, छना जी गलत है, आठ होगा। आई होप सब लोगों को लॉजिक समझ में आ गया होगा। बढ़िया, एक नंबर धांसू क्वेश्चन है, मज़ा आया। हाँ हाँ विभव सर बोल रहे हैं मैं तुक्का लगा दिया था, चलो कोई बात नहीं है, लेकिन मज़ा आया सेशन में, बढ़िया लगा। एक नंबर क्वेश्चन, धांसू है, बिंदास, बढ़िया। बोलो कैसा लगा क्वेश्चन? इस क्वेश्चन के लिए एक लाइक बनता है कि नहीं बनता? तो मेरे साथ सौ से ऊपर बच्चों कम से कम सौ लाइक तो बनते हैं यार। फटाफट से लाइक ठोकते चलो और क्वेश्चन को आगे देखते हैं जल्दी जल्दी। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा। कोई बात नहीं है जिसका भी गलत हो गया, लेकिन आप लोगों को सीखने को मिला। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सिंपल है, जल्दी से इसका आंसर मुझे बताएं। सिंपल ही है, मुश्किल नहीं, जल्दी से इसका मुझे आंसर बताएं। <clears throat> जल्दी से मुझे इसका आंसर बताएं। अगर कोई मेरी डेली क्लास अटेंड करता है, डेली सेशन अटेंड करता है, तो ऐसा एक बार मैंने सेशन में क्वेश्चन रखा है। अगर कोई मेरा सेशन डेली अटेंड करता है तो मैंने ऐसा क्वेश्चन अपने सेशन में रखा है पूरी तरह से। जल्दी से इसका आंसर मुझे एक बार बता दें क्या होगा। अगर कोई डेली क्लास अटेंड करता है तो मैंने ये रखा है, ठीक है, जल्दी से इसका आंसर बताएं। रश्मि मैम बोल रही हैं दो लाइक बनते हैं, सही है, चलो जल्दी से बताएं। अब देखो यहाँ पे नाइन्टी सेवन आने लगा, तो बिल्कुल यहाँ पे देखते हैं लॉजिक क्या है। लॉजिक अगर मैं देखता हूँ तो लॉजिक मुझे समझ में आता है। पाँच और नौ इन दोनों को जोड़ दो, चौदह बन गया। समझने की कोशिश करना, पाँच और नौ को जोड़ दिया तो कितना बन गया, चौदह बन गया। तो अगली बार नौ और चौदह को जोड़ दो, नौ और चौदह को जोड़ोगे कितना हो गया, तेईस हो गया। उसके बाद चौदह और तेईस को जोड़ दो कितना हो गया, थर्टी सेवन हो गया। क्लियर है लॉजिक? <clears throat> आई होप सो समझ में बात आ रही होगी। अगली बार चौदह और तेईस को जोड़ दिया तो कितना हो गया, थर्टी सेवन हो गया। अगली बार इन दोनों को जोड़ दो, सैंतीस और तेईस को तो कितना हो गया, साठ हो गया। तो उसके बाद क्या जोड़ दिया, अब अगली बार साठ और थर्टी सेवन को जोड़ा जाएगा तो नाइन्टी सेवन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जिन लोगों का जवाब नाइन्टी सेवन आ रहा था उनका जवाब बिल्कुल सही था। आई होप सो मेरी बात क्लियर होगी। Ninety seven is the right answer, ninety seven बिल्कुल सही जवाब होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नाइन्टी सेवन बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अब ये भी एक सिंपल है, जल्दी से उसे उड़ा दो, फटाफट से बताओ आंसर क्या होगा जल्दी से। अगला क्वेश्चन क्या होगा जल्दी से मुझे बताएं। तुक्केबाजी नहीं करेगा कोई, पहली बात। फटाफट से लॉजिक सोच के आंसर दियोगे, ठीक है ना। जल्दी जल्दी लॉजिक सोचो, फटाफट फटाफट आंसर बता दो क्या होगा।
जल्दी से। अब देखो यहाँ पे आंसर आने शुरू हो रहे हैं। देखो यहाँ पे अल्फ़ाबेट आया है तो कहीं ना कहीं तो प्लेस वैल्यू का यूज़ हो रहा होगा। जल्दी से आप इस पॉइंट ऑफ व्यू पर सोचो और आंसर करो। अल्फ़ाबेट आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो प्लेस वैल्यू का यूज़ हो रहा होगा। जल्दी से सभी लोग सोचो। ओके, ए ए ए आंसर आ रहा है, चलो देख लेते हैं। अब सबसे पहली बात, ए ऑप्शन तो कभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि सर यहाँ पे जो भी वर्ड आएगा दूसरा वाला हमेशा प्लेस अल्फ़ाबेट होगा, तो ए ऑप्शन तो सीधे सीधे उड़ गया। तो निंजा जी का आंसर गलत है। निंजा जी, पवन साहब, आरजू प्रवीण साहब, ए आंसर तो गलत ही होगा। देखो क्यों गलती कर रहे हो तुम लोग, गलती कहाँ से कर रहे हो? यहाँ पे अगर एक नंबर आएगा तो यहाँ पे तो अल्फ़ाबेट आएगा ना दोस्त, अल्फ़ाबेट आएगा कि नहीं आएगा? तो ए तो सीधे सीधे खत्म हो गया, ए तो सीधे सीधे खत्म है, ए तो ज़िंदगी में नहीं आएगा। अब निंजा साहब ने आंसर बदल लिया, निंजा साहब बोल रहे हैं डी आएगा, और देखो कुछ लोगों के और आंसर अभी बदलेंगे, है ना। चलो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया, पहला ऑप्शन क्यों गलत हो गया? आई होप सो मेरी बात समझ में आ गई होगी। अब देखो लॉजिक क्या है, तो लॉजिक की अगर मैं बात करता हूँ, इसकी प्लेस वैल्यू ग्यारह है, इसकी प्लेस वैल्यू पाँच, तो अगर सत्रह का ग्यारह से मैं गुणा कर दूँ, सत्रह का अगर मैं ग्यारह से गुणा कर दूँ तो कितना होता है, वन एट्टी सेवन। इसी तरह से अगर मैं तेईस का पाँच से गुणा कर दूँ तो कितना होता है, एक सौ पंद्रह। तो इसी तरह से यहाँ पे मल्टीप्लाई करके तीन सौ चौबीस आना चाहिए, सीधी सी बात है। अब यहाँ पे अगर एक सौ बहत्तर का आप बीस से गुणा करोगे तो एक सौ बहत्तर का मल्टीपल जो होगा क्या वो तीन सौ चौबीस बन सकता है? नहीं बन सकता। एक सौ चौंसठ का अगर एक सौ चौंसठ का दो से गुणा करूंगा तो चार दूनी आठ हो जाएगा, तो पीछे तो आठ हो जाएगा, तो ये भी नहीं हो सकता। तो क्या होगा, C is the D is the right answer होगा। एक सौ आठ का सी मतलब तीन से गुणा होगा, तो यानी कि सौ का तीन से गुणा होगा तो तीन सौ हो जाएगा और आठ तिया चौबीस। तो D is the right answer, D बिल्कुल सही जवाब है। थोड़ा सा क्वेश्चन को देख के आंसर करना है, गड़बड़ नहीं करनी है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से इसका आंसर बताएं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से इसका आंसर बताएं फटाफट से। जल्दी से इसका आंसर देखते हैं, सबसे पहले कौन देता है? सपनों का भारत, ड्रीम ऑफ इंडिया, बहुत सही। जल्दी से इसका आंसर बता दें क्या होगा। अब देखो आप लोगों को इन दोनों से ये वाला नंबर बनाने की सोचनी है, क्योंकि मैंने हमेशा बोला है सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर देखो, सबसे बड़ा नंबर क्या है, इक्यासी है। तो यानी कि इन दोनों से पंद्रह बनाना है, इन दोनों से इक्यावन बनाना है, इन दोनों से आपको आंसर बनाना है। तो कैसे बन सकता है बताएं, कैसे बन सकता है बताएं।
अब यहाँ पे डी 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 आंसर आना शुरू हो गया, चलो देख लेते हैं। तो यहाँ पे अब क्या लॉजिक हो सकता है? तो आप लोग जो लॉजिक सोच रहे हो बिल्कुल सही जा रहा है और बहुत शानदार इसका जवाब आ रहा है। ज़्यादातर लोगों का डी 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 आंसर आ रहा है। तो लॉजिक एक बार देख लेते हैं, लॉजिक क्या होने वाला है। अगर मैं शुरुआत के नंबर को जोड़ दूँ, तीन और जीरो कितना होता है? तीन होता है। तीन और जीरो कितना होता है? तीन। तीन का पाँच से गुणा पंद्रह, तो इसी तरह से एक और आठ को जोड़ दिया तो कितना हो गया? नौ। नौ का नौ से गुणा इक्यासी, तो इसी तरह से दो और सात को अगर मैं जोड़ दूं तो कितना होगा? नौ, और नौ का सात से गुणा तो सही आंसर होगा sixty three is the right answer. D बिल्कुल सही जवाब है, D is the right answer. One eighty nine नहीं होगा, सिक्सटी थ्री बिल्कुल सही जवाब है। आई होप सो लॉजिक भी क्लिक हो गया होगा सबको। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जल्दी से बताएं इसमें से ऑड क्या होगा, इसमें से ऑड वन आउट क्या है, अलग क्या है, बताएं। देखो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन शेयर में हम लोग वो सेशन में हम लोगों को करने हैं, जितना ज़्यादा हम लोग सेशन में क्वेश्चन कर पाएँ। आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हो उतना ज़्यादा आपकी नॉलेज इन्हेंस होगी, इसको ध्यान रखिएगा। जल्दी से बताएं अगला क्वेश्चन क्या होगा आंसर, इसमें से ऑड क्या है। अब कुछ लोग यहाँ पे आंसर आना शुरू हो गया, डी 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 आंसर आ रहा है। निंजा साहब बोल रहे हैं सिक्सटी थ्री ऑड है, सोच लो निंजा साहब। अब देखो ये इवन नंबर है, ये ऑड नंबर है, ये भी ऑड नंबर है और ये इवन नंबर है। तो जो लोग ऑड इवन कॉन्सेप्ट लगा रहे हो वो ऑड इवन कॉन्सेप्ट तो इसमें नहीं लगेगा। दूसरी बात, इसमें कोई भी नंबर प्राइम नहीं है, इसमें कोई भी नंबर प्राइम नहीं है, तो लॉजिक कुछ और है, तो जल्दी से सोचो कुछ और लॉजिक। अब सब लोग बोल रहे हो सिक्सटी थ्री आएगा, फोर्टी फोर आएगा, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री आंसर आ रहा है। देखो अगर मैं यहाँ पे चार और चार को जोड़ दूँ तो आठ बनता है, पाँच और तीन को जोड़ दूँ तो भी आठ बनता है, आठ और जीरो को जोड़ दूँ तो भी आठ बनता है। अलग क्या है, यहाँ का टोटल नौ बनेगा, तो अलग क्या है, B is the right answer. B बिल्कुल अलग जवाब हो जाएगा, बी अलग है, यहाँ पे सिक्सटी थ्री अलग होगा। रश्मि सोनी मैम का यहाँ पे गलत जवाब हो गया, फोर्टी फोर नहीं आएगा, बी आएगा। हाँ निंजा साहब बोल रहे हैं आपकी बात तो सही सोच लिया, बहुत बढ़िया। चलिए सिक्सटी थ्री बिल्कुल सही जवाब होगा, यहाँ पे थर्टी फाइव नहीं होगा, ऐड करने का लॉजिक है बिल्कुल सही, सभी का एडिशन एट बन रहा है सिवाय सिक्सटी थ्री के। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा अगला क्वेश्चन, जल्दी से देखते ही उड़ा दो फटाफट से, जल्दी से। अभी ये सिंपल क्वेश्चन आया, जल्दी से इसका आंसर करें। हाँ बिल्कुल पहले क्वेश्चन का आंसर सिक्सटी थ्री सही था, अब जल्दी से इसका बताएं। ये कोडिंग डिकोडिंग का एक क्वेश्चन आपके सामने है। दो तीन पाँच को मैन आर गुड लिखा गया है, पाँच छः छः को वुमेन आर गुड लिखा गया है, तीन सात आठ को वॉकिंग ओल्ड मैन लिखा गया है। तो बताइए वॉज का कोड क्या है, जल्दी से बताएं। मैंने हमेशा कोडिंग डिकोडिंग के ऐसे अप्रोचेस में आप लोगों से एक बात बोली है, अपने काम से काम रखो, मतलब आप लोग केवल उन्हीं का लॉजिक ढूंढें जो आपके बन सकते हैं, मतलब केवल जिसके बारे में पूछा जा रहा है सबसे पहले फर्स्ट अप्रोच उसी पे ध्यान दीजिए जिसके बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है ना। जल्दी से इसका आंसर बताएं क्या होगा।
जल्दी से बताएं। अब देखो यहाँ पे फोर्थ आंसर आ गया, सबसे पहला आंसर मही दवास मैम का आया है। अब की बार निंजा साहब हार गए, क्यों? नितिन गुप्ता जी का भी फोर्थ आ रहा है, विपिन जी का भी, रूबी मैम का, सभी का फोर्थ आंसर आना शुरू हो गया। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे हमसे पूछा किसका कोड गया है। जवाब है हमसे वॉच का कोड पूछा गया है। तो वॉच का कोड अगर पूछा गया है तो वॉच का पाँच, चार या छः होगा, आठ तो ज़िंदगी में नहीं हो सकता। तो मैंने डायरेक्ट आठ तो सीधे सीधे मना कर दिया, आठ तो ज़िंदगी में नहीं हो सकता हूँ कि मुझे वॉच के अलावा कुछ देखना ही नहीं है, आठ तो ज़िंदगी में नहीं हो सकता। अब वॉच क्या किसी और में आया है? वॉच किसी और में नहीं आया, मतलब उसका कोड भी किसी और में नहीं आया होगा। वॉच किसी में नहीं आया, ना इसमें आया ना इसमें आया, मतलब उसका कोड भी किसी में नहीं आएगा। अब लेकिन पाँच तो आ चुका है, तो वॉच का कोड पाँच तो हो नहीं सकता, क्या हो सकता है? चार और छः। तो सही आंसर क्या है? डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, आइदर फोर और सिक्स। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसी के साथ ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, जल्दी से इसका मुझे बता दें। सन, मून और अर्थ, इसका वेन डायग्राम कौन सा दिखेगा? सन, मून और अर्थ, इसका वेन डायग्राम क्या होगा? महिदास मैम बोल रही है इस तरह तो निंजागिरी सीख जाऊंगी मैं। अरे बहुत बढ़िया, वेरी गुड। बताएं इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा? इसका कौन सा रिलेशन बनेगा सन, मून और अर्थ में, कौन सा रिलेशन इंडिकेट करेगा? सन, मून और अर्थ को कौन सा रिलेशन इंडिकेट करेगा बताएं। सन, मून और अर्थ को कौन सा रिलेशन इंडिकेट करेगा? यहाँ पे बी जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल टाइम लेने की जरूरत नहीं है, बी बिल्कुल सही जवाब होगा। सन क्या है? एक स्टार है। मून क्या है? एक सैटेलाइट है। और अर्थ क्या है? एक प्लानेट है। तो प्लानेट, वो सैटेलाइट और अर्थ, वो सॉरी स्टार, किसी से कोई रिलेशन नहीं होगा, किसी से कोई रिलेटेड नहीं है। B is the right answer, B बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पे सी जिन्होंने आंसर करा उनका जवाब गलत होगा। बताओ स्टार सन के अंदर थोड़ी ना ये सब, ये सभी यूनिवर्स के अंदर है, लेकिन यूनिवर्स वर्ड तो दिया नहीं गया ना, यूनिवर्स वर्ड दिया जाता तो, तो ये तीनों यूनिवर्स के अंदर आते हैं। अभी सही जवाब क्या होगा? B is the right answer होगा, बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन ये रहा, बताएं इसमें से कौन सा वर्ड बन सकता है, कौन सा बन सकता है, कैन बी। रिप्रेजेंटेबल में से कौन सा वर्ड बन सकता है आपको ये बताना है। तो बिल्कुल जल्दी से ये यहाँ पे फोकस करें। देखो ये वाली बात में मैंने कितनी बार बोला है, विजुअलिटी वाला पार्ट होता है, कौन कितना जल्दी देख के आंसर यहाँ पे कर सकता है, जल्दी से बताएं। सना अमीर मैम बोल रहे हैं अलग अलग आया था, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब आया। इसमें से कौन सा वर्ड बन सकता है जल्दी से बताएं। यहाँ पे शाइन आंसर आ रहा है सी, निंजा साहब का आंसर सबसे पहले यहाँ पे आया है सी जवाब। एक बार अगेन निंजा साहब बताते हुए कि हाँ भाई I am number one, तो निंजा साहब का यहाँ पे फिर से जवाब सबसे तेज आया और सबसे सही आया है। सबसे पहली बात देखो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ एम तो है ही नहीं, बताओ कहीं पे एम है तो सीधी सी बात है ये वाला तो बन ही नहीं सकता, ये गलत।
ये तो हो ही नहीं सकता। सी भी नहीं है यहाँ पे, तो सी वाला पॉइंट भी गलत हो गया। ओके, सिंगल पी है, डबल पी तो है नहीं, यहाँ पे तो डबल पी आ रहा है तो ये भी गलत हो गया। मतलब सही क्या है? शाइन बिल्कुल सही जवाब है, C is the right answer, C बिल्कुल सही जवाब होगा। सभी लोगों का जवाब बिल्कुल सही आते हुए चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। ये था आपका अगला क्वेश्चन। मैंने इससे पहले ब्लड रिलेशन से पहले कोडिंग डिकोडिंग का आप लोगों का सेशन लिया था, तो उसमें आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछे थे। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, परमिट का कोड है two seven five nine four nine, तो अमाउंट का क्या होगा? परमिट का कोड है two seven five nine four nine, amount का क्या होगा बताएं। परमिट का कोड है two seven five nine four nine, amount का क्या होगा बताइए जल्दी से। यहाँ पे आंसर आते हुए कुछ लोगों का यहाँ पे डी आंसर आ रहा है, यहाँ पे प्रवीण नेगी जी का आंसर डी आ रहा है। देखते हैं यहाँ पे प्रवीण नेगी जी का जवाब सही होता है या नहीं होता है, लेकिन सबसे पहले उनका डी आर आंसर आ रहा है। देखते हैं डी डी सी बी या सी, दो आंसर आ रहे हैं, बी और सी। बी और सी में डिफरेंस है थोड़ा सा, बताएं कहाँ पे आंसर आ रहा है। देखो सबसे पहले कोडिंग डिकोडिंग में जब भी नंबर आया करें तो मैंने आप लोगों से एक बात बोली थी, प्लेस वैल्यू नोट कर लिया करो। सबसे पहले जब भी नंबर आए तो प्लेस वैल्यू देखो, देखो प्लेस वैल्यू क्या होगी, छः सोलह पाँच आठ तेरह नौ और बीस। और जिन लोगों ने अभी कोडिंग डिकोडिंग का सेशन अटेंड करा था उन लोगों को मैंने एक बात बोली थी, अगर नीचे वाली वैल्यू बिलो देन टेन हो, नीचे वाली वैल्यू बिलो देन टेन मतलब दस से कम, तो कंफर्म वहाँ पे क्या होता है, सिंगल डिजिट। सिंगल डिजिट होता है कंफर्म वहाँ पे। सिंगल डिजिट का मतलब सब लोगों को मैंने समझाया था, दो नंबर जैसे एक और एक ग्यारह, उनको जोड़ के एक कर देना, this is called single digit. तो आप लोगों को ये वाली बात में जो मैंने बोली थी उसको हमेशा याद रखिएगा, अगर वैल्यू दस से छोटी होती है तो हमेशा वहाँ पर सिंगल डिजिट होगा, हमेशा ध्यान रखिएगा। If value below than ten then there was a single digit also. अगर वैल्यू दस से छोटी है तो वहाँ पे क्या होता है, सिंगल डिजिट होता है बेटा, हमेशा इसको अपने दिमाग में रखिएगा, ऑलवेज इन योर माइंड, ठीक है, हमेशा। तो अगर आप लोग लॉजिक को थोड़ा सा देखने की कोशिश करो तो आप लोग छः और एक सात, पाँच का पाँच है ना, यहाँ पे अठारह होती है तो आठ और एक नौ, तीन और एक चार, नौ का नौ और दो और जीरो का दो कर दिया। सभी वर्ड स्टेट ऐसे रहे हैं, बस एक वर्ड आगे की तरफ स्टेट हो गया और कुछ भी नहीं है। तो अमाउंट की अगर मैं बात करता हूँ तो अमाउंट का जो मुझसे पूछा गया है तो प्लेस वैल्यू याद होनी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा तो टी की प्लेस वैल्यू ट्वेंटी वन का यहाँ पे कि यहाँ पे जो बनेगा टू से शुरू हो रहा होगा, तो टू से तो ये वाला ऑप्शन गया। और उसके बाद मैं बात करूँगा तो वन तीन और एक चार, एक और छः पाँच, एक और दो तीन और चार और एक पाँच। तो सही जवाब होगा दो एक चार छः तीन पाँच, दो एक चार छः तीन पाँच, डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। D is the right answer, D बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है। आई होप सो लॉजिक भी यहाँ पे सबको क्लियर हो गया होगा, किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, अगर वैल्यू 10 से छोटी होती है तो हमेशा वहाँ पे सिंगल डिजिट होता है। आप लोगों को जो भी मैंने पढ़ाया है उन्हीं चीज़ों से रिलेटेड पेपर में क्वेश्चंस भी रह रहे हैं, तो बिल्कुल बस जो बताया गया भैया उसको ध्यान रख लो, ब्रह्मास्त्र मान के समझ लो। कोई बात नहीं है रूबी मैम, गलती हो गई, लेकिन आप लोग बस अपनी गलतियों से सीखते रहो। सेशन के क्वेश्चन सुपर थर्टी हैं, तो कैश क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कि क्वेश्चन कैसे लगे आप लोगों को। क्वेश्चन बढ़िया लगे कि नहीं लगे? क्वेश्चन दमदार है एकदम, एक नंबर, एक लाइक तो बनता है यार क्वेश्चंस के लिए। बहुत मुश्किल से छांट छांट के लाता हूँ तुम लोगों के लिए क्वेश्चन। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताएँ। अब इसका answer with in a second कौन कर सकता है मुझे बताइए। विद इन अ सेकेंड कौन कर सकता है इसका answer? Within a second, within a second करना है इसका आंसर। कोई बात नहीं प्रवीण चौधरी जी, लेट हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। डेली टाइमिंग क्लास का साढ़े आठ बजे है, अगर साढ़े आठ से ज्वाइन अगर सब लोग हो जाओगे तो अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आप लोगों के मिस नहीं होंगे, वरना कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस हो जाता है तो वही चीज़ क्या पता पेपर में आ जाए। Thank you Gadiya Sharma ji, Priyanka ji, Tania ji, धन्यवाद। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताएँ, विद इन अ सेकंड कौन बता सकता है? सोनिया मैम बोल रहे हैं मस्त क्वेश्चन है, नाइस क्वेश्चन, थैंक यू. देखो प्रवीण चौधरी साहब, मैं क्लास का नोटिफिकेशन आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर देता हूँ। क्लास शुरू होने से जस्ट पाँच मिनट पहले मैं अपना लिंक को जो होता है क्लास का वो टेलीग्राम पे भेज देता हूँ आप लोगों को, ताकि किसी को दिक्कत ना हो। यहाँ पे आंसर आना शुरू हो गया B C D B C D. देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करना होता, मैंने हमेशा आपसे क्या बोला है, इस क्वेश्चन में सबसे पहले फर्स्ट देखो और लास्ट देखो। देखो अब ये क्वेश्चन इतना बड़ा है जिसमें सात पेयर रखे हैं उन लोगों ने, तो तब भी आप लोग ऐसे क्वेश्चन में क्या देखोगे, जंबलिंग क्वेश्चन ऐसे कहलाते हैं, ऐसे क्वेश्चन में तब भी आप क्या देखोगे, सबसे पहले देखोगे फर्स्ट कौन सा है और उसके बाद आप देखोगे लास्ट कौन सा है। ऐसे वाले क्वेश्चंस में भी आप लोगों की अप्रोच क्या है, फर्स्ट एंड लास्ट की। हमेशा ऐसे क्वेश्चंस में आप लोगों की अप्रोच जो रहेगी वो क्या रहेगी, फर्स्ट एंड लास्ट। फर्स्ट मतलब सबसे पहले कौन सा आएगा और लास्ट मतलब सबसे आखिर में कौन सा आ रहा है। तो अगर मैं बात करता हूँ सबसे पहले जन्म होता है, तो सबसे पहले जन्म होता है मतलब सबसे फर्स्ट पे वन आएगा, मतलब ए ऑप्शन तो गया। और आखिर में क्या होती है, आखिर में बुढ़ापा तो नहीं आता, आखिर में मौत होती है। तो लास्ट में थ्री आना चाहिए, लास्ट में थ्री इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो बी बिल्कुल सही जवाब हो गया, आपको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। तपस साहब बोल रहे हैं I am a first viewer, कोई बात नहीं है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत शाबाश। तो हमेशा ध्यान रखिए फर्स्ट को देखिए और लास्ट को देखिए। आई होप सो मेरी बात समझ में आ रही होगी, अप्रोच समझ में आया होगा। जो लोग जल्दबाजी में गलती कर दे रहे हो वो गलती मत करो, पहला देख लो आखिरी देख लो, कभी जिंदगी में गलत नहीं होगा।
जो बता रहा हूँ प्लीज़ उस पर फोकस करो, चीज़ों को समझते चलो। पहला और तीसरा देखो, कहानी खत्म, और कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। फर्स्ट और लास्ट देख लिया, बात खत्म। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। इसका भी एक और अगला क्वेश्चन ऐसे ही मीनिंगफुल ऑर्डर में लगाते हुए, इसमें भी पहले फर्स्ट देखो और फर्स्ट के बाद किसको देखो, लास्ट को देखो, बताओ क्या आएगा। ऑप्शन में देखो फर्स्ट कौन कौन से नंबर है, ऑप्शन में देखो लास्ट कौन कौन से नंबर है। ऑप्शन में भी फर्स्ट और लास्ट पे फोकस करो कि लास्ट कौन कौन से नंबर है और फर्स्ट कौन कौन से नंबर है, ठीक है ना। कोई बात नहीं है रूबी मैम। यहाँ पे Deepak Yadav sir good evening. Ninja साहब का यहाँ पे जवाब ए आते हुए, फर्स्ट और लास्ट को देखना है। हम्म, लास्ट में मृत्यु होती है, बिल्कुल सही रिंका मैम, उसमें वही था। अब यहाँ पे सभी लोगों का जवाब ए ए ए ए ए ए ए आना शुरू हो गया। चलिए देख लेते हैं। अगर मैं फर्स्ट और लास्ट की बात करता हूँ तो इसमें फर्स्ट और लास्ट को देखना है। अब एग्जामिनर ने यहाँ पे लास्ट में पाँच और दो ही बोला है, ज़्यादातर पाँच या दो ही बोला है। तो लास्ट में अगर मैं पाँच को रखता हूँ या दो को रखूँगा तो सीधी सी बात है, बीमारी तो आखिर में आएगी नहीं, आखिर में तो स्वास्थ्य को लाभ होगा, तो लास्ट में तो फिफ्थ आएगा, तो फोर्थ वाला ऑप्शन तो उड़ गया, खत्म। अगर मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन की बात करता हूँ तो फर्स्ट ऑप्शन क्या आएगा, पहले बीमारी आएगी, परामर्श आएगा या चिकित्सक आएगा। पहले बीमारी आएगी तभी तो आप परामर्श लोगे ना, सीधी सी बात है। तो A is the right answer, खत्म बात। मैं डॉक्टर के पास जो क्यों जाऊंगा जब तक मुझे कोई बीमारी ही नहीं है, जब डॉक्टर के पास तभी तो जाऊंगा, बीमारी होगी। तीसरा वाला कहाँ से आ जाएगा, सी नहीं होगा, सी जो लोग आंसर कर रहे हो गलत हो गया, ए बिल्कुल सही जवाब होगा यहाँ पे। चलिए आगे बताएं इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। कल ही ब्लड रिलेशन का सेशन मैंने करवाया था आप लोगों को, तो फटाफट से इसका आंसर बता दें। दीपक सर बोल रहे हैं आज मेरी फर्स्ट क्लास है लेकिन अब से डेली आऊँगा। चलो बहुत बढ़िया, बस अपनी तैयारी करो। प्रशांत सर बोल रहे हैं राम राम सर, राम राम सर। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताएं। Pointing to a boy lady से लेडी वो लेडी साइड, एक लड़के को इशारा करते हुए महिला ने कहा, he is the only son of my father in law, only son. यह मेरे ससुर के इकलौते बेटे का इकलौता बेटा है। अब मैंने एक बात बोली थी कल आप लोगों से, without pen and pen without pen and pencil मैंने कल बोला था ये वाली बात। कल हम लोगों ने जो क्लास करी थी ब्लड रिलेशन में, उसमें मैंने कई बार बोली थी बिना पेन पेंसिल के करो, रिश्तेदारी है, आप लोग बचपन से वही करते आए हो। अब देखो यहाँ पे सही आंसर मदर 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 बिल्कुल सही आंसर आ रहा है बहुत सारे लोगों का। अब देखो सबसे पहले तो सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, महिला लड़के से क्या संबंधित है। तो मैंने आपको कल भी एक बात बताई थी, हमेशा फर्स्ट वाले का जेंडर बताना होता है। महिला लड़के से कैसे संबंधित है, हमेशा फर्स्ट वाले का जेंडर बताना होता है। तो महिला लड़के की क्या है, तो महिला जिंदगी में फादर नहीं हो सकती, पहला ऑप्शन तो सीधे सीधे गलत हो गया। महिला जिंदगी में फादर नहीं हो सकती, पहला ऑप्शन तो सीधे सीधे गलत हो गया। कृष्णा जी पहला आंसर नहीं आ सकता है, है ना, पहला ऑप्शन तो सीधे सीधे गलत हो गया, क्योंकि महिला तो कभी फादर हो ही नहीं सकती, बात खत्म हो गई। तो महिला तो फादर होगी नहीं, तो पहला ऑप्शन तो सीधे सीधे गया। अब देखते हैं महिला लड़के से कैसे संबंधित है। अब महिला ने क्या बोला, महिला ने बोला मेरे ससुर, मेरे पास महिला हूँ मैं, अब खुद को उस बंदे की जगह रखकर देखो जो बोल रहा है। अब मैं महिला हूँ, मैंने क्या बोला, मेरे ससुर जी, तो मेरे ससुर जी मतलब मेरे पति के पिता, मेरे ससुर मतलब मेरे पति के पिता, है ना। ओरल बनाओ, मेरे ससुर मतलब मेरे पति के पिता और मेरे ससुर जी का इकलौता बेटा। अगर मेरे ससुर जी का बेटा होता तो मेरा देवर भी हो सकता था, पति भी हो सकता था, लेकिन मेरे ससुर जी का इकलौता बेटा तो मेरा पति, मेरे ससुर जी का इकलौता बेटा तो मेरा पति, और मेरे पति का इकलौता बेटा, तो अगर मेरे पति का इकलौता बेटा है तो वो तो उसकी माँ लगी ना, तो सही आंसर क्या होगा, mother is the right answer, mother बिल्कुल सही जवाब है। अगर किसी को नहीं समझ में आया हो तो उसके लिए एक बार डायग्राम भी मैं यहाँ पे बना दूँ। तो वो लेडी ने क्या बोला था, मेरे ससुर जी मतलब उसके हस्बैंड के फादर होंगे, मेरे ससुर जी मतलब मेरे उसके हस्बैंड के फादर, उनका इकलौता बेटा मतलब मेरे पति, और मेरे पति का इकलौता बेटा, तो महिला उसकी क्या है, mother is the right answer, mother बिल्कुल सही जवाब है। लेकिन क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन यहाँ पे और लोग सही जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल प्रेम साहब आपका नाम ले रहा हूँ, और लोग भी सही जवाब दे रहे हैं, आपका नाम भी ले रहा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल। अब एक क्वेश्चन आपके सामने सिटिंग का आते हुए जल्दी से इसका आंसर बताएँ। अंजलि मैम बफर कहीं नहीं हो रहा है, नॉर्मल क्लास चल रही है, बफर नहीं हो रहा है, जल्दी से इसका आंसर बताएँ। अब देखो सिटिंग अरेंजमेंट का एक क्वेश्चन जल्दी से आया है, जल्दी से सभी लोग आंसर दें। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक सिटिंग अरेंजमेंट का आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, जल्दी से इसको समझ लेते हैं ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए आप लोगों को। देखो इस क्वेश्चन में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सात लोगों के साथ सिटिंग अरेंजमेंट है आपकी। तो अगर मैं सात लोगों के साथ सिटिंग अरेंजमेंट कर रहा हूँ तो देखते हैं इसको आंसर क्या आना चाहिए इसका। सबसे पहले फटाफट से, ठीक है। देखो यहाँ पे बस आप लोगों को टाइम दिया था क्वेश्चन करने का, यहाँ पे ओके ऑप्शन आर आ रहा है कुछ लोगों का जवाब, ऑप्शन आर आ रहा है कुछ लोगों का जवाब, चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन आर आ रहा है कुछ लोगों का जवाब, देखते हैं। यहाँ पे बोला क्या है, यहाँ पे कितने लोग हैं, सात लोग हैं, तो सात लोग हैं। और सबसे पहली बात, सब एक सर्कुलर में बैठे हुए हैं और डिस्कशन कर रहे हैं। अब सीधी सी बात बताओ, अगर डिस्कशन लोग करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है सेंटर फेसिंग होंगे कि नहीं होंगे।
अगर डिस्कशन करेंगे तो सेंटर फेसिंग होंगे, कोई आउटर फेसिंग होंगे तो डिस्कशन नहीं करता ना, सभी लोग कैसे होंगे, सेंटर फेसिंग होंगे, हाँ या ना। बढ़िया सा दमदार क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पे रखा है मैंने, सब लोग सेंटर फेसिंग होंगे। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या आया, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। पी नेबर है किसका, टी और यू का। पी टी और यू का नेबर है। अगर मान लो पी यहाँ पर है, टी और यू या तो यहाँ पर होगा या तो यहाँ पर होगा, हमको नहीं पता कौन कहाँ पर है, लेकिन होगा यहीं पे, क्योंकि पी टी और यू का नेबर है। आगे उसने बात बोली एस जो है वो यू के तुरंत राइट में है, S sit is the immediate right of U. अब सपोज करो अगर मैंने यहाँ पे यू को बिठाया, अगर यू यहाँ पर है तो यू के राइट में क्या एस बैठ सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो यू के राइट में ऑलरेडी कौन बैठा है, पी बैठा है, तो यू के राइट में तो एस बैठ ही नहीं सकता, मतलब यू यहाँ पे जिंदगी में कभी नहीं आ सकता, यू यहाँ पे आ ही नहीं सकता, ठीक है, यू यहाँ पे आ ही नहीं सकता, मतलब यहाँ पे कंफर्म कौन आएगा, यहाँ पे कंफर्म टी आएगा। अगर यहाँ पे कंफर्म टी आएगा मतलब यहाँ पे कंफर्म कौन आएगा, यहाँ पे कंफर्म यू आएगा। और यू के राइट में कौन बैठा है, एस बैठा है। आगे आया एक पर्सन बैठा है एस और डब्ल्यू के बीच में, मीन्स डब्ल्यू यहाँ पर है, लेकिन वो पर्सन we नहीं है, मतलब यहाँ पे वी नहीं है, तो वी यहाँ पर आएगा तो यहाँ पे कौन आएगा, आर आएगा। क्वेश्चन बस हो गया। क्वेश्चन में हमसे पूछा वी का नेबर कौन है, वी के नेबर है टी और डब्ल्यू, तो डब्ल्यू तो ऑप्शन में नहीं है, मतलब T is the right answer. Second बिल्कुल सही जवाब होगा, जिन लोगों ने भी टी आंसर करा उनका जवाब सही है, पी वालों का जवाब गलत हो गया, ठीक है ना। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा सिटिंग, आसान पेपर में आता है, जल्दी से आप बना सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन लॉजिकल के ऊपर। जल्दी ही आप लोगों का अगले हफ्ते में लॉजिकल का भी सेशन रखने वाला हूँ, दमदार। अब बहुत सारे लोगों का सेशन के लिए टॉपिक वाइज डिमांड थी, तो टॉपिक वाइज आप लोगों की डिमांड मैं पूरी कर रहा हूँ लगभग लगभग। अब जल्दी ही आप लोगों का टॉपिक वाइज डिमांड जैसी चल रही है तो लॉजिकल पे क्या भी आप लोगों का सेशन रहने वाला हूँ अगली बार। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताएं। यहाँ पर है पहला, विभिन्न कंपनियों द्वारा विज्ञापन की निगरानी करने के लिए एक सेंसर बोर्ड बनाया जाना चाहिए। मतलब कंपनियां जो भी आपके एडवर्टाइजमेंट देती हैं उसके लिए एक सेंसर बोर्ड होना चाहिए, ठीक है। ये आप लोगों की स्टेटमेंट हुई। अब देखते हैं इसका आर्ग्यूमेंट क्या होगा। अब इसका आर्ग्यूमेंट क्या होगा वो देखते हैं। हाँ, ऐसा होना चाहिए क्योंकि कभी-कभी जो एडवर्टाइजमेंट होते हैं वो ऐसे पॉइंट दिखा देते हैं, ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करते हैं जिनके बाद जिनके दृश्यों वगैरह पे बहस होती है, ठीक है। दूसरा, नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, सेंसर बोर्ड की ज़रूरत नहीं है। कौन सा एप्लीकेबल होगा यहाँ पे? बिल्कुल सही जवाब, ओनली वन एप्लीकेबल होगा। सीधी सी बात है, ऐसा होना चाहिए। अगर आप ध्यान रखिएगा, अगर आप कोई भी जांच कमेटी बिठा रहे हैं तो बात बिल्कुल सही होगी, फर्स्ट वाला ट्रू होगा, सेकंड वाला फॉल्स होगा, तो ओनली फर्स्ट आएगा, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से बताएं इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने हैं। जल्दी से इसमें बताएं नंबर ऑफ ट्राइंगल्स इसमें कितने होंगे। यहाँ पे सत्यराज जी, मनीषा जी, अंजलि जी, रवि साहब, चंदन जी, देशमुख जी, रश्मि सोनी, ओके, महिदास, विपिन, अंजलि, सबका जवाब सही होते हुए जल्दी से इसका आंसर बताएं, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने हैं। क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है, जल्दी से मुझे बताएं।
नंबर ऑफ ट्राइंगल्स की बात, यहाँ पे नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने आएंगे? देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ ट्राइंगल्स की अगर आप बात कर रहे हो, चीज़ें वही हैं, चीज़ें वही हैं, जल्दी से सोच के बताएं। बस कंप्लीट लाइन की जगह मैंने हाफ हाफ लाइन कर दिया है उसको, और कुछ भी नहीं है। देखो मैंने आप लोगों को लाइन के पॉइंट ऑफ व्यू पे एक शॉर्टकट बताया था, शायद सबको याद होगा। यहाँ पे आरजू बबीन जी का आंसर चौबीस आ गया है, देखते हैं one two three four five. तो यहाँ पे मैं बात करूँगा तीन और तीन छः और चार दस और पाँच पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह हो गए क्योंकि लाइन से बनता है। यहाँ पे कितने हो गए, दस हो गए। यहाँ पे कितने हो गए, तीन और तीन छः हो गए, और यहाँ पे कितने हो गए, तीन हो गए। तो बस सबको जोड़ दो, आंसर आ जाएगा। तो पंद्रह और दस पच्चीस, पंद्रह और दस पच्चीस, पच्चीस और आप लोगों का कितना, नौ। तो सही जवाब कितना है, थर्टी फोर, बिल्कुल सही जवाब होगा, ट्वेंटी फोर नहीं होगा। ट्वेंटी फोर कहाँ से आ रहा है, ट्वेंटी फोर वालों का जवाब गलत है, थर्टी फोर बिल्कुल सही जवाब है। Thirty four is the right answer. Arzu Paveen ji गलत जवाब हो गया आज आपका। Thirty four is the right answer, चौंतीस बिल्कुल सही जवाब है, थर्टी फोर लाइन की वजह से ट्राइंगल बनता है, इसको हमेशा याद रखिएगा। Thirty four is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के साथ में। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से इसका लॉजिक बताएं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से इसका लॉजिक बताएं, इसका लॉजिक क्या होगा। अब देखो सब लोगों का आंसर थर्टी फोर थर्टी फोर बन गया, बहुत बढ़िया। अरे तुम लोगों की सबसे बड़ी चीज़ है ना, तुम लोगों की सबसे बड़ी चीज़ ही तुम लोगों की यूनिटी है। अगर एक बच्चे ने आंसर कर दिया ना, एक बच्चे ने आंसर कोई कर दिया, बस उसी में आंसर सबका आ जाता है। अब जल्दी से इस क्वेश्चन का लॉजिक बताएं। प्रियंका मैम बोल रहे हैं यस सर। <laughs> चलिए बहुत बढ़िया। इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा, sixty two seventy three sixty three, इससे फिफ्टी वन बनाए, fifty four forty nine twenty seven, इससे क्या बनेगा। यहाँ पे दीक्षा शुक्ला जी का आंसर आते हुए, अंजलि जी का आंसर आते हुए, सुप्रिया सिंह, सना, प्रेमचंद जी का आंसर आते हुए, प्रियंका जी का, अंजलि जी का, अफ्ताब जी का, माही दाव जी का, राजेश जी का, रश्मि सोनी, इमरान, कशिश, प्रियंका, निंजा जी का हमारे आंसर आते हुए। यहाँ पे देखते हैं सही आंसर क्या बैठता है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं लॉजिक की बात अगर करता हूँ तो सबसे पहले इन दोनों नंबरों का आपस में मल्टीप्लाई कर दिया है और फिर उसके बाद ऐड कर दिया है। ऐसा क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ, मल्टीप्लाई करके एडिशन है और कुछ भी नहीं, बहुत सिंपल लॉजिक हो गया। कहने का मतलब बारह प्लस इक्कीस प्लस अठारह कितना बनेगा, फिफ्टी वन। I hope logic मेरी बात समझ में आई होगी। सेम कंडीशन यहाँ पे लगाइए, पाँच का चार से मल्टीप्लाई करिए, नाइन का फोर से मल्टीप्लाई करिए और टू का सेवन से मल्टीप्लाई करिए और सबको जोड़ दीजिए। तो बीस प्लस छत्तीस प्लस अठारह, क्या लॉजिक आएगा बताएं। <clears throat> अगर मैं सबको जोड़ता हूं तो मेरा लॉजिक क्या बनेगा, तो आठ और छः मैंने सही लिया ना, नौ चौक छत्तीस, वन चौक बीस, यहाँ पे फोर्टीन आएगा, सॉरी सात नहीं चौदह, फोर्टीन आएगा यहाँ पे, हाँ वो थोड़ा लैंग्वेज में गया था, फिफ्टी यानी कि सही जवाब होगा सेवेंटी, डी बिल्कुल सही जवाब है, D is the right answer. यहाँ पे निंजा जी का जवाब सबसे पहले और सबसे सही आया था, डी बिल्कुल सही जवाब होगा। सपनों का भारत जी का जवाब भी बिल्कुल सही, D is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। इसका अगला क्वेश्चन बताएं, इसका लॉजिक क्या होगा।
अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो सेशन को फटाफट फटाफट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दो और लाइक तुम लोगों ने लाइक भी नहीं करे अब तक। जितने लोगों ने लाइक नहीं करे हैं फटाफट फटाफट लाइक कर दो। तुम लोगों का लाइक करने से ही मुझको एनर्जी मिलती है अच्छा क्वेश्चन रखने के लिए, वरना बताऊँ मुझे एनर्जी कहाँ से आएगी। जल्दी जल्दी से फटाफट से सॉल्व आउट करो। अगला क्वेश्चन बताओ क्या होगा। यहाँ पे सेवेंटी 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 आंसर आ रहा है। ओके, ये वाला क्वेश्चन हो चुका है, जल्दी से इसका आंसर बताएँ। इसका रिप्लेस क्या करेगा, what should come in the replacement. अब देखो सीधी सी बात है, आप लोगों से यहाँ पे पूछा गया है यहाँ पे क्या नंबर आएगा, है ना, यहाँ पे पूछा गया है यहाँ पे क्या नंबर आएगा, तो इन तीनों नंबरों से आपको ये वाला नंबर बनाना है, इन तीनों नंबरों से यहाँ पे ये वाला नंबर बनाना है, इन तीनों नंबरों से यहाँ पे ये वाला नंबर बनाना है। तो क्या लॉजिक हो सकता है, वो लॉजिक सोचना है और कुछ नहीं है काम। यहाँ पे डी आंसर आ रहा है, फुल डेमो है <laughs> सेवेंटी सेवेंटी, ठीक है, नाइन्टी फाइव यहाँ पे आंसर आया आरजू प्रवीण जी का। निंजा जी साठ बोले थे, फिर सही कैसे हो गया? ओ रश्मि सोनी मैम को गुस्सा आ गया। ठीक है चलिए देखते हैं। यहाँ पे सत्तर आंसर आ रहा है, नाइन्टी फाइव आंसर आ रहा है। सुरेंद्र सर बोल रहे हैं very nice, thank you sir. Ninety five ज़्यादातर लोग आंसर कर रहे हो। देखो इन तीनों से आपको छः बनाना है, इन तीनों से आपको आंसर आएगा, इन तीनों से आपको इक्कीस बनाना है, तो थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है। तो ऐसा क्वेश्चन अगर आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग में आया तो कैसे बनेगा, बारह का सात से गुणा कर दो, इन दोनों का आपस में गुणा कर दो और नीचे वाले नंबर से डिवाइड कर दो, इन दोनों का आपस में गुणा और नीचे वाले नंबर से डिवाइड, तो बिल्कुल आंसर आ जाएगा सात या इक्कीस। सेम कंसीडरेशन यहाँ पे, यहाँ पे गुणा, यहाँ पे डिवाइड। देखो देखो इधर चार का नौ से गुणा, नौ चौक छत्तीस, छः से डिवाइड कर दो, दो तीन छः आ गया। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बढ़िया लगा। अब सेम कंडीशन यहाँ पे लगाओ, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, इससे डिवाइड करो, तो पंद्रह गुणा उन्नीस डिवाइडेड बाई थ्री, तो ये जाएगा फाइव टाइम्स, मतलब सही आंसर कितना होगा नाइन्टी फाइव, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आरजू प्रवीण जी का सही जवाब आ गया था आज नाइन्टी फाइव। हाँ यहाँ पे देखो अंजलि मैम बोल रहे हैं थैंक यू आरजू से यहाँ पे चल रहा है। चलो बहुत बढ़िया, आप लोग यूनिटी पे रहते हो, ये भी बहुत अच्छी बात है। कोई भी चीज़ अच्छी ही होती है, किसी का पॉजिटिव रेस्पॉन्स देखो, नेगेटिव कहीं पे देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ लेकिन एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग ना हो जाए वो देखना बड़ा ज़रूरी है, है ना। एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग ना हो जाए वो देखना बड़ा ज़रूरी है। तो बिल्कुल हर चीज़ पॉजिटिव है, बस एग्जाम की नेगेटिव मार्किंग बुरी है। चलिए अगला क्वेश्चन इसी के साथ ये रहा, जल्दी से इसका आंसर और सोचें। अगला क्वेश्चन इसी के साथ ये रहा, जल्दी से इसका आंसर और सोचें, बताएँ क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताना क्या होगा। अब यहाँ पे है दो चार, देखो अब इन चारों से अगर मैं बात करता हूँ तो फोर्टी एट बनेगा, इन चारों से फोर्टी एट बनेगा, इन चारों से फोर्टी टू बनेगा और इन चारों से ही आपका आंसर बनेगा। तो क्या होगा? Thank you Surendra sir, sir ने बोला है आपसे बढ़ के कोई नहीं है सर, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद इतना इज्जत देने के लिए। लेकिन सही है, बहुत बढ़िया, अपनी बस तैयारी करते रहो।
यहाँ पे 48 आंसर आ रहा है। सुरेंद्र सर बोल रहे हैं मेरा आंसर सही था 48 48, बहुत सारे लोग 48 48 आंसर कर रहे हो। देखो अब कंडीशन ये होती है हर नंबर का कंफर्म यूज़ करना है, लेकिन अगर मैं लॉजिकली देखूं तो इन तीनों का आपस में गुणा है। अगर मैं लॉजिकली देखूं तो इन तीनों का आपस में गुणा है। दो का गुणा कर दो चार से, चार का गुणा कर दो छः से, दो चार दूनी आठ, आठ, आठ का छः से गुणा अड़तालीस। तो अब सर पाँच का क्या होगा, तो कुछ नहीं करो, इसमें एक पाँच को बढ़ा लो और इसमें एक पाँच को डिवाइड कर दो, क्योंकि हर किसी में पाँच पाँच से इशू आ रहा है। अगर मैं हर किसी में देखूँ तो आपस में गुणा है, जैसे यहाँ पे भी गुणा है दो तिया छः, छः का सात से गुणा तो फोर्टी टू आ गया। तो कुछ नहीं करा, यहाँ पे एक पाँच बढ़ा के ये वाले पाँच से पाँच काट दिया। सेम कंडीशन यहाँ पे तीन का दो से गुणा, दो का आठ से गुणा, यहाँ पे पाँच बढ़ा के इस वाले पाँच से पाँच काट दो, तो बस आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा forty eight is the right answer. बात खत्म। सी बिल्कुल सही जवाब है, आप लोगों का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, बहुत बढ़िया। चलो थैंक यू रोशन गुप्ता जी, धन्यवाद। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से इसका आंसर बताएं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, जल्दी से इसका आंसर बताएं, इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा, जल्दी से इसका आंसर बता दें, इसका आंसर यहाँ पे क्या होने वाला है। बिल्कुल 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 यहाँ पे सी आंसर आ रहा है, सी बिल्कुल सही जवाब हो रहा है। जल्दी से इसका आंसर बता दें अब क्या होगा। 48, 122, 168 आगे क्या, 48 से 122 आया, 168 से क्या आएगा। यहाँ पे कुछ लोग 225 आंसर कर रहे हैं, नहीं 225 गलत है, 225 तो रॉन्ग आंसर, ये लोग ऑप्शन में से काट दिया मैंने, कुछ लोग 225 को मैंने पहले ही काट दिया। यहाँ पे रश्मि सोनी मैम, राजेश जी का, अंजलि जी का आंसर आ रहा है, बिल्कुल गलत जवाब है। सना मैम बोल रही हैं एग्जाम में यूनिटी नहीं चलेगी सर, बहुत सही बात, नकल करने को भी नहीं मिलेगी, और अब तक कोरोना की वजह से और सोशल डिस्टेंसिंग है। और बताओ, यहाँ पे कुछ लोगों का आंसर आया 321, सी गलत है, अगेन आई विल रिपीट, 225 गलत जवाब है, ये लो मैंने काट दिया, 225 मैंने काट दिया भैया, 225 गलत है यार, 225 बिल्कुल गलत जवाब है। अब देखो यहाँ पे इसलिए मैं बोलता हूँ तुम लोगों की यूनिटी चलती है, तुम लोग सब शुरू हो जाते हो। देखो थोड़ा सा प्रैक्टिकली दिमाग लगाओ, यहाँ पे 48 से 122 है, ये किसका स्क्वायर है, ये 7 का स्क्वायर है माइनस वन, सात का स्क्वायर माइनस वन, ये क्या है, ये 11 का स्क्वायर प्लस वन, यहाँ पे 7 का स्क्वायर माइनस वन, यहाँ पे 11 का स्क्वायर प्लस वन। तो अब यहाँ पे ये लोग प्राइम नंबर में चल रहे हैं, किसमें चल रहे हैं, ये लोग प्राइम नंबर में चल रहे हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे प्राइम नंबर में चल रहे हैं तो ये किसका हो गया, ये 13 का हो गया, 13 का स्क्वायर माइनस वन। अब 13 के बाद अगला प्राइम नंबर क्या आता है, 15 प्राइम नंबर तो होता नहीं है, अगला प्राइम नंबर क्या आता है 17। तो जो आंसर आएगा वो आएगा 17 का स्क्वायर प्लस वन, क्योंकि यहाँ पे माइनस हुआ था तो अगली बार प्लस है। 17 का स्क्वायर हो गया 289 और इसमें प्लस वन करना है तो 290 बिल्कुल सही जवाब होगा, 225 नहीं होगा, 290 बी बिल्कुल सही जवाब होगा। तो आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने इसमें गलती करी है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में मैंने देखा ज़्यादातर लोगों के आंसर 225 आ रहे थे, तो 225 गलत जवाब है, सही जवाब क्या था 290। आई होप सो आप लोगों को लॉजिक समझ में आया होगा और सेशन अच्छा लग रहा हो तो बिल्कुल शेयर करते चलना और यार लाइक भी करते चलो। तुम लोग बोलना पड़ता है तुम लोगों से सब बातों के लिए। जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट सेशन को शेयर और लाइक कर दो। क्वेश्चन एक नंबर ला रहा हूँ, धांसू डेली सेशन होता है साढ़े आठ बजे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया, ट्रिकी था, हाँ बिल्कुल अनीता मैम बोल रहे हैं थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था सर, बिल्कुल ट्रिकी क्वेश्चन है मैम, पेपर में यही आता है, कोई बात नहीं रश्मि सोनी मैम गलत हो गया तो आई होप आप लोगों को लॉजिक लेकिन अच्छा लगा होगा, लॉजिक बढ़िया है, धांसू एक नंबर। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर इसी के साथ में। ओके, अब ये वाला क्वेश्चन इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए, इस वाले क्वेश्चन में क्या है। कोई बात नहीं अंजलि जी गलत हो गया तो। प्रियंका मैम बोल रहे हैं सुपर सेशन था सर। सौरभ सिंह बोल रहे हैं, सौरभ सर बोल रहे थे निंजा सर का ही वेट हो रहा था, निंजा सर पहले आंसर कर देते हैं। सर ऐसा लॉजिक कहाँ से लाते हो मैम, सब क्वेश्चन पेपर के ही लाता हूँ मैं। रूबी मैम बोल रहे हैं सर आपके बिना बोले ही शेयर और लाइक कर देते हैं हम लोग तो, ठीक है चलिए थैंक यू, मज़ा आ गया सर सेशन में, thank you Supriya ma'am. Praveen sir बोल रहे हैं सुपर सर थैंक यू. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और ये वाला क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए होमवर्क रखूंगा, ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के लिए एज अ होमवर्क रहेगा। ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है। ये पोल वाला क्वेश्चन सबसे ज़्यादा एग्जाम में बहुत बार आता है, बहुत सारे लोग गड़बड़ कर देते हैं, तो ये क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क है, मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा। कुछ लोगों ने यहाँ पे आंसर करने शुरू भी कर दिए हैं, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे हमारे मित्र हैं, ये मित्र हमारे मंकी साहब जो हमारे साथ क्वेश्चन पूछने आए हैं, और साथ में सबसे बड़ी बात इनका मैंने एक पिक्चराइजेशन भी यहाँ पे आपको रखा है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में करेंगे क्या रहा। कल हम लोगों का, कल आप लोगों का है विजयदशमी की छुट्टी है, तो विजयदशमी की कल आप लोगों का संडे है, तो बिल्कुल अच्छा सा संडे बनाओ, हैप्पी दशहरा सब लोगों को। नवरात्र चल ही रहे हैं तो बढ़िया से घर में रहो, खुश रहो और सेफ रहना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ना। ऐसा ना हो कि बाहर निकल जाओ घूमने फिरने के लिए, कोरोना का टाइम, पेंडेमिक का टाइम है अभी, थोड़ा सा घर में रहो तो बेटर होगा। एक छोटा सा बस एडवाइस होगा और अपना स्टडी कंटिन्यूस करते रहो, ठीक है। गुड़िया मैम बोल रहे हैं जब भी यूनिटी के साथ जाते हैं गड़बड़ हो जाता है, चलिए कोई बात नहीं है। तो फिलहाल ये क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क है, अगर किसी को किसी भी तरह का डाउट होता है तो आप लोग मेरे टेलीग्राम पर जुड़ सकते हो। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम मोस्टली लोगों को पता होगा, लेकिन अगर किसी को नहीं पता तो मैं बता दूं, कुलदीप Mahendras reasoning है मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम, कुलदीप Mahendras reasoning. आप लोग इस टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। आप लोगों को कोई भी डाउट वगैरह आते हैं तो यहाँ पे मोस्टली स्टूडेंट डिस्कस करता रहता है, आप लोग यहाँ पे अपने डाउट्स वगैरह भी डिस्कस कर सकते हो ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो। डेली क्लास का टाइम साढ़े आठ बजे है, डेली शाम को साढ़े आठ बजे आप लोगों की क्लास होती है, तो प्लीज़ ऑन टाइम अटेंड करें, किसी का कुछ भी मिस ना हो।
ठीक है, तो चलिए इसी के साथ सब लोगों को अगेन विजयदशमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई अगर सेशन अच्छा लगता है, मतलब लग रहा है कुछ आप लोगों को फ़ायदे का हो रहा है, सर कुछ नया लेके आ रहे हैं, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। अपने दोस्तों को भी बताओ कि साढ़े आठ बजे क्लास चल रही है, आके अटेंड करें, क्लासेस को समझें और क्वेश्चन के आंसर करने की कोशिश करें। और इसी के साथ सब लोग सेशन को लाइक करते हुए चले जाना। चलो तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड नाइट, बाय बाय। और सब लोग खुश रहो, मुस्कुराते रहो, हैप्पी रहो। चलिए मिलेंगे अब मंडे को ऑन टाइम साढ़े आठ बजे ही, ठीक। चलिए तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, टेक केयर, गुड बाय।